नमस्कार दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त आपका होस्ट आर के और आप देख रहे हैं RK TRADING। तो दोस्तों तारीख है 15 जनवरी 2023, मकर संक्रांति का दिन है। आप लोगों को हार्दिक बधाई और शुभकामनाएं। अब चलते हैं वीकली बेसिस पे फार्मा स्टॉक के एनालिसिस करने के लिए। देखेंगे कौन सा फार्मा स्टॉक दोस्तों किस लेवल पे सपोर्ट ले रहा है, कहाँ रेजिस्टेंस ले रहा है, इन सब चीज़ों की एक एक करके एनालिसिस करते हैं। तो आते हैं फार्मा स्टॉक में, लेकिन बता दूं मैंने फाइनेंशियल स्टॉक का एनालिसिस डाल दिया है, आप जाके देख सकते हैं। अब इसी क्रम में pharma stocks हाजिर है। मैं टेलीग्राम चैनल को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा, जहां पे आपको लाइव मार्केट में कॉल मिलता है और RK TRADING mobile app को भी डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलते हैं, सबसे पहले मैं अबॉट इंडिया पर शुरुआत करूंगा और ये किस बेस पर होगा, वीकली चार्ट पर। वीकली चार्ट पे 22,500 का हर्डल है, 22,500 का, और सपोर्ट है 21,000 का। तो 21,000 के नीचे आएगा गिरावट आएगा, प-, तेईस हजार, बाईस हजार पाँच सौ के ऊपर निकलता है तो पॉजिटिव होगा, 24,000 से 25,000 तक के लेवल अबॉट इंडिया में बन सकता है। लेकिन उम्मीद है चूंकि बड़े प्राइस का स्टॉक है तो लोग इसमें कम वॉल्यूम में ट्रेड करते हैं। इसके अलावा हम लोग एल्कम की तरफ चले तो एल्कम में हमारे पास जो सपोर्ट एरिया आ रहा है 2950 के आसपास का आ रहा है। कोई भी पर्सनल बाइंग या सेलिंग की सलाह यहाँ पे नहीं है, इस बात को हमेशा डिस्क्लेमर ध्यान रखिए। और अगर ऊपर के लेवल में 3100 को ब्रेक करता है वीकली चार्ट पे तो आपको फिर यहाँ पे पॉजिटिव मूवमेंट नजर आता हुआ नजर आएगा एल्कम में। आते हैं अरबिंदो फार्मा, काफी दिनों से कह सकते हैं, काफी महीनों से ये नीचे के लेवल 400 के पास में ट्रेड कर रहा है। तो हम कह सकते हैं कि 400 का लेवल जो है हमारे पास 420 से 25 एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया बनता हुआ नजर आ रहा है। ऊपर कब मजबूत होगा, जब ये 455 से 60 के ऊपर सस्टेन करेगा तब ये मजबूत हो-, होगा, अदरवाइज अभी अवॉइड करेंगे। बायोकॉन की तरफ बढ़े दोस्तों तो बायोकॉन में दो सौ छियालीस रुपये, दो सौ चालीस रुपये, दो सौ पैंतालीस रुपये, दो सौ तीस रुपये, ये सब अब सपोर्ट बन चुका है ना। और बढ़िया सपोर्ट की अगर हम बात करें तो बढ़िया सपोर्ट आपका 230 से आ रहा है 220 तक, तो 220 से 230 मजबूत सपोर्ट है, इसके नीचे जब तक नहीं जाए खराब नहीं होगा। बाउंस होने के लिए 260 के ऊपर की क्लोजिंग चाहिए, देन ये बाउंस हो सकता है, जो अपसाइड के लेवल 270, 75, 85 तक के लेवल बना सकता है। सिप्ला की तरफ चलें, ग्यारह सौ के ऊपर जब तक सिप्ला नहीं जाए तब तक मूवमेंट नहीं बनेगा, अवॉइड करके चलेंगे। डिवीज लैब चलते हैं, डिवीज लैब में तो डिवीज लैब में पोजीशन छत्तीस सौ, छत्तीस सौ के ऊपर निकलेगा तब पोजीशन बढ़िया बनेगा, अदरवाइज छोड़ दीजिए। 3200 का इंपॉर्टेंट सपोर्ट है, 3200 के नीचे निकलता है तो गिरावट बढ़ जाएगा। डॉक्टर रेड्डी की तरफ चले दोस्तों, डॉक्टर रेड्डी में जो पोजीशन बनेगा देखिए ये थोड़ा पॉजिटिव है, लेकिन हमारे पास दिक्कत यहाँ पे क्या है कि 4400 का एक रेजिस्टेंस है, अगर 4400 के ऊपर निकल जाए तब मूवमेंट बनेगा। आप यहाँ पे देखते हैं तो एक ट्रेंड लाइन का बहुत ही जबरदस्त तरीके से सपोर्ट लेता हुआ वीकली चार्ट पर नजर आ रहा है। चार हजार एक सौ के नीचे गिरावट होने पर आपको कमजोरी फील होगा डॉक्टर रेड्डी में। ग्लैंड फार्मा की बात करें तो ग्लैंड फार्मा भी अपने हर लोअर लेवल को ब्रेक करता जा रहा है, यानी स्टॉक वीकली चार्ट पे बहुत ही विध्वंस हो चुका है। लो लगाया 1450 का, अगर ये 1450 के नीचे ही सस्टेन करता है, समझिए अपने आईपीओ वाला प्राइस जो सत्रह सौ रुपये का था उस प्राइस के भी नीचे निकल चुका है। तो जब तक अब इसके ऊपर दोबारा से नहीं जाए 1730 के ऊपर, तब तक पोजीशन बनाना मुश्किल है। अभी 1200, 1400 ये सब नीचे के भाव पे सपोर्ट बना सकता है, लेकिन चूंकि फर्स्ट टाइम नीचे जा रहा है तो अभी ये देखना होगा कि कहाँ पे रुकता है। तो अच्छा है कि ट्रेड लेने से पहले, पोजीशन लेने से पहले थोड़ा सा अवॉइड करें, वॉच करें इसको। ग्लैक्सो की तरफ चले तो ग्लैक्सो में पोजीशन बन सकता है अपसाइड में 1350 के ऊपर, जब तक 1350 के ऊपर नहीं जाएगा तब तक पोजीशन नहीं बनेगा। ग्लेनमार्क फार्मा की बात करें तो इसमें देखिए पोजीशन इस बॉक्स के ऊपर ही जब तक रहेगा पॉजिटिव रहेगा, तब तक दिक्कत वाली बात नहीं। और 440 के ऊपर जाने के बाद और भी पॉजिटिव मूवमेंट हो सकता है ग्लेनमार्क फार्मा में। वीकली चार्ट पे 460 से 480 के लेवल बन सकते हैं। ग्रेनुल्स इंडिया की तरफ चले, ग्रेनुल्स इंडिया थोड़ी, थोड़ा कमजोर है जरूर, लेकिन जो सपोर्ट है वो 290 के आसपास में आता है। 290 के नीचे जाने पे गिरावट होगा, 335 से 40 के ऊपर जाएगा तो मजबूत हो जाएगा। इप्का लैब की तरफ चले दोस्तों तो इप्का लैब देखिए कितना जबरदस्त तरीके से अपने पास में सपोर्ट ले रहा है। तो हमें यह ध्यान रखना कि एक ट्रेंड लाइन का रेजिस्टेंस है, इस ट्रेंड लाइन को अगर ये तोड़ देता है तो फिर ब्रेकआउट बनेगा और उसके लिए अभी काफी समय है, 950 तक का लेवल आने को बाकी है। लेकिन कब आएगा, जब ये 900 के ऊपर निकलेगा तो 950 तक के लेवल देखने को मिलेगा। तो इप्का लैब में भी पोजीशन रखिए, 880, 890 के ऊपर निकलेगा तो मूवमेंट बन सकता है। लॉरस लैब, ये स्टॉक भी काफी अंडर परफॉर्मेंस परफॉर्मेंस करता हुआ नजर आ रहा है। लॉरस लैब मजबूत कब होगा ये इंपॉर्टेंट है, और ये इंपॉर्टेंट तब है अगर ये 350 के नीचे गिर जाता है तो और भी कमजोर हो जाएगा। 340, आप यहां से देख रहे हैं कि 340 के पास एक सपोर्ट एरिया है, इसके पास एक बार ये आने की कोशिश कर सकता है। मजबूत कब होगा तो एक बार वापस अगर रिवर्सल 380 के ऊपर ले, जैसा कि यहाँ पे एरिया बनता हुआ नजर आ रहा है, तब जाके आपको मजबूती दिखेगा वीकली चार्ट पे। फिलहाल अभी आप अवॉइड करें, नीचे आने का वेट करें और 325 से 40 के आसपास में पोजिशन बनाने की कोशिश किया जा सकता है लॉरस लैब में। लुपिन की तरफ बढ़े, लुपिन के लिए देखिए पोजीशन यहाँ पे हमारे पास टेल लाइन का रेजिस्टेंस है, यही रेजिस्टेंस जब तक ये ब्रेक नहीं करे जो कि 785 से 790 का आता है तब तक पोजीशन नहीं ले सकते। नीचे के भाव पे देखें तो एक हमारा प्राइस चैनल बन चुका है, इस प्राइस चैनल के नीचे अगर गिर जाता है 710 को ब्रेक करता है तो लुपिन कमजोर हो जाएगा। नेटको फार्मा, लुपिन के बाद चलेंगे हम लोग नेटको फार्मा। नेटको फार्मा में थोड़ा अवॉइड करेंगे, अगर ये 540 के नीचे निकलता है तो सेल करके चलेंगे 500 के टारगेट के लिए, और ऊपर अगर ये 570 को ब्रेक करता है तो 600 के टारगेट के लिए बाइंग का पोजीशन बनाया जा सकता है। सनोफी के फाइजर की बात करें, फाइजर में सपोर्ट एरिया है 4050 का, उसके नीचे गिरने पे कमजोर होगा, इस जगह पे कोई पोजीशन नहीं करेंगे। बढ़िया पोजीशन बाय साइड का पोजीशन 4600 के ऊपर अभी नहीं। सनोफी, सनोफी में मूवमेंट बनेगा 5900 के ऊपर, आप देख रहे हैं ये रेजिस्टेंस एरिया, इसके ऊपर जब तक नहीं निकले सनोफी में पोजीशन नहीं बनाएंगे। सपोर्ट है 5450 को, उससे नीचे गिरने पर आपको सेलिंग बन सकता है। सन फार्मा की तरफ चलेंगे दोस्तों, सन फार्मा मजबूत है, स्टॉप लॉस आप नौ रुपए का चलिए, वो ज़्यादा बेहतर है। अगर 970 के नीचे निकलता है तब आपको गिरावट बढ़ सकता है, अदरवाइज कोई दिक्कत वाली बात नहीं है सन फार्मा में। टोरेंट फार्मा की बात कर ले तो इसमें भी शानदार पोजीशन बन सकता है, लेकिन अगर किसी कारणवश 1450 के नीचे निकल जाए तो आपको सेलिंग करके चलना होगा। 1450 वीकली चार्ट पे बहुत ही बढ़िया सपोर्ट है। वीकली चार्ट पे ही रेजिस्टेंस की बात करें तो 1600 के आ रहा है, 1600 का राउंड नंबर ब्रेक होता है तो 1650 से 1680 तक के टारगेट देखने को बनेगा टोरेंट फार्मा में। टोरेंट फार्मा के अलावा हम लोग जेड एस लाइफ की तरफ चले तो जेड एस लाइफ में पोजीशन 455 तक का हाई लगा चुका है और यही एरिया देखिए, जब तक इस बॉक्स, अगर ये बॉक्स को रिटेस्ट कर चुका है, हो सकता है ये दोबारा नहीं आए, लेकिन अगर ये 400 के आसपास मिलता है तो एक बार पोजीशन बनाया जा सकता है और 460 के ऊपर में आप क्वांटिटी को ऐड करके भी चल सकते हैं 510 के टारगेट के लिए वीकली चार्ट पे। इसके अलावा एक और स्टॉक है दोस्तों जिसको मैं यहाँ पे ऐड करना चाहूंगा, उसका नाम है वोकट फार्मा। तो चलिए वोकट फार्मा की स्टॉक आपके सामने में आ गया और वोकट फार्मा में क्या दिख रहा है हमें, वोकट फार्मा जब तक 245.50 को नहीं ब्रेक करे तब तक कोई भी दिक्कत पोजीशन नहीं लेना है। नीचे सपोर्ट एरिया अभी भी 200 रुपये का बना हुआ है तो उसके नीचे जाने पर ही गिरावट का सामना करना पड़ेगा वोकट फार्मा में। तो ये था दोस्तों वीकली बेस पर निफ्टी के मैक्सिमम फार्मा स्टॉक के एनालिसिस। पसंद आया तो जरूर फीडबैक करें, टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, लाइव मार्केट में कॉल के लिए RK TRADING MOBILE APP को डाउनलोड करें और अगर प्रीमियम स्विंग ट्रेडिंग ग्रुप में ऐड होना चाहते हैं तो मेरे लिंक के थ्रू अकाउंट ओपन करें, ESPRESSO, FYERS, ALICEBLUE, Angel One, ZERODHA, SAMCO किसी एक में, फिर मैं आपको अपने प्रीमियम स्विंग ट्रेडिंग ग्रुप में ऐड कर लूंगा। तो चलिए मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।